नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे Lucent Classes में। मेरा नाम है नितिन कुमार। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग verbal reasoning का क्लासेस शुरू कर रहे हैं। तो पहला जो हमारा टॉपिक है logical sequence of word, ये दोस्तों हमारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम में बहुत पूछे जाते हैं, चाहे वो Ssc, railway, banking, कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम हो, छोटा बड़ा, सब में ये क्वेश्चन मतलब इससे रिलेटेड इस टॉपिक से जो क्वेश्चन है आपसे पूछे जाते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग इसी पे जानेंगे कि वो ट्रिक्स क्या है और किस चीज़ को कैसे, अगर इस क्वेश्चन को आए तो सॉल्व कैसे किया जाता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं बिना किसी देरी से। शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन की बेल आइकन दबाइए। अगर आप चाहते हो कि ये जो है इसका PDF आपको मिले प्रैक्टिस के लिए, तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो। रीजनिंग ऐसा सब्जेक्ट होता है दोस्तों कि अगर आप जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे, जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ज़्यादा आपका इंप्रूवमेंट होता है, उस टॉपिक पे पकड़ होती है जिस टॉपिक का आप मतलब प्रैक्टिस करते हो। So practice make your make you perfect. आप जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ज़्यादा आपके लिए अच्छा होता है। रीजनिंग का कोई ट्रिक्स नहीं होता है, रीजनिंग का कोई मतलब स्टडी भी नहीं होता है, ये जस्ट बेसिक नॉलेज सबके खून के अंदर होता है। आप जितना ज़्यादा इसको सोचोगे, जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे, आपको उतनी अच्छी पकड़ होती है, चाहे कोई भी टॉपिक की बात करें। तो बेसिकली हम लोग इंट्रोडक्शन के बारे में बात करें कि ये कैसा चैप्टर, मतलब ये टॉपिक कैसा है, तो आपको कुछ वर्ड्स गिवन होंगे, ठीक है, आपको उसको अरेंज करना होता है, यानी कि logical sequence of word. Sequence of word से आप क्या समझ रहे हैं कि एक सीक्वेंस मतलब एक ऑर्डर में आपको उस वर्ड को सजाना है जिससे आपका मीनिंगफुल वर्ड बने। जैसे कि आप सजाते हो उसके साइज से, उसके एज से या उसके ज़रूरत चीज़ों से, जिसका मतलब मीनिंग बने, ठीक है। जैसे कि आप अपना एग्जाम्पल देख रहे हो कि एक क्वेश्चन दिया हुआ है, arrange the following words in a meaningful order, मतलब मीनिंगफुल तरीके से आपको सजाना है। जैसे कि डेथ दिया हुआ है, मैरिज दिया हुआ है, एजुकेशन दिया है, बर्थ दिया है, फ्यूनरल दिया हुआ है, ठीक है। तो इस चीज़ को आपको अकॉर्डिंग टू their sequence के अनुसार सजाना है और इस तरह सजाना है कि आपको कम से कम लगे कि हाँ ये मीनिंगफुल वर्ड्स होना चाहिए, ठीक है। अब देखिए इसको कैसे सजाते हैं। तो सबसे पहले ऑप्शन ए से शुरुआत करते हैं। पहले क्या होना चाहिए, पहले फ्यूनरल होता है, ये तो कुछ सही नहीं लग रहा है, या फिर पहले फोर्थ ऑप्शन, पहले बर्थ, ठीक है। तो सबसे पहले बर्थ, देखिए ऑप्शन से भी ट्रिक आजमाते हैं। देखिए सब में फोर्थ दिया हुआ है, केवल ए को छोड़ के, तो पहले हम लोग फोर्थ को लिखते हैं, ठीक है, बर्थ। फिर स्टार्टिंग में फिर आपका क्या दिया हुआ है, आपका दिया हुआ है थर्ड, थर्ड, इसका मतलब थर्ड क्या है, बर्थ एजुकेशन, ठीक है, बच्चा जन्म लिया, ठीक है, फिर उसका एजुकेशन हुआ, ठीक है, फिर उसके बाद सेकंड दिया हुआ है, इसका मतलब फिर मैरिज हुआ, ठीक है, फिर उसके बाद क्या हुआ, मैरिज के बाद डेथ हो गया, डेथ हो गया, फिर फ्यूनरल मतलब कफन, बात कीजिए तो दफन कर दिया गया, मर जाने के बाद आदमी को दफन करते हैं ना उसको। तो देखिए ये तो क्या ये सीक्वेंस हमें देखना है, क्या ऑप्शन में ऐसा कौन सा ये A B C D option है जो कि four three two one five match करता है। तो four three two one five कौन सा ऑप्शन है, four three two one five, so D is the correct answer, ठीक है। तो इस तरह से आपको मतलब बात करें तो लॉजिकल तरीके से आपको सोचना होगा, ठीक है। और इस तरह से आप ऑप्शन से भी चेक कर सकते हो, तो इसमें कोई ट्रिक नहीं है, ये आप अपने हिसाब से आपको लगता है कि हम ऑप्शन से भी जज कर सकते हैं। मान लो कि आप इसका मीनिंग नहीं पता है आप क्या होगा, तो ऑप्शन से आप देख लो कौन कौन सीक्वेंस में ज़्यादा रिपीट कर रहा है, ठीक है। और कुछ लॉजिक लगा के, अपना आइडिया लगा के, ठीक है, देख लो कौन सा सही होता है। तो इसको कहते हैं रीजनिंग। और बेसिकली इसी से हमारा मेंटल एबिलिटी का पता चलता है कि हम लोग कितना ज़्यादा अच्छे से सोच सकते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट एग्जांपल के बारे में बात करें कि जैसे कि इसको हमको अरेंज करना है, ठीक है, जिससे एक मीनिंगफुल वर्ड बने, ठीक है। जैसे कि ग्रास दिया हुआ है, कट दिया है, मिल्क दिया है, काउ दिया है, बटर दिया हुआ है, ठीक है। अब पहले हम लोग अपना सोचते हैं कि भाई अपना सोचेंगे फिर ऑप्शन को देखेंगे, ठीक है। पहले देखो गाय है, मिल्क है, कर्ड है, ग्रास है, बटर है। तो पहले गाय को उठाते हैं, ठीक है। गाय आई, गाय घास खाई, गाय घास खाई, घास खाने के बाद उसको प्रोटीन मिला, प्रोटीन मिला, कार्बोहाइड्रेट मिला और फिर दूध दी, दूध दी, फिर उसके बाद दूध देने के बाद दूध को फटा तो कर्ड बना, कर्ड को हम लोग जब मैथे तो फिर उसके बाद बटर बना। तो ये कुछ मीनिंगफुल लग रहा है। तो सबसे पहले हम लोग लिख देते हैं अपना ऑप्शन, ठीक है, फोर, फिर उसके बाद वन, ठीक है, फिर उसके बाद थ्री, फिर उसके बाद टू, फिर फाइव, यानी four one three two five. ऐसा कौन सा ऑप्शन है जो हमारे इस ऑप्शन से मैच कर रहा है, four one three two five, जो ऑप्शन सी है, देख रहे हो सी जो है हमारा इससे मैच कर रहा है, यानी मेरा जो हम जो लॉजिक लगाए थे वो बिल्कुल सही है, ठीक है, और ऑप्शन से भी मैच कर रहा है, तो हमारा सी द करेक्ट आंसर, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग दोस्तों इस सीक्वेंस को सजाते हैं और पता करते हैं, उसका मीनिंगफुल वर्ड बनाते हैं और सही आंसर लगाते हैं। अब चलिए प्रैक्टिस करते हैं, ठीक है, इतना तो आपको समझ में आया होगा। अब जैसे कि ये दिया हुआ है, ठीक है, सीक्वेंस, अब इसको हमको मीनिंगफुल वर्ड्स बनाना है कि सबसे पहले क्या आएगा भाई, की है, डोर है, लॉक है, रूम है, स्विच ऑन है। सबसे पहले क्या आना चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले हमारा खुद की बात करें तो देखो मेरा तो भाई हम बता रहे हैं पहले तो की आना चाहिए, ठीक है, बाद में देखेंगे आंसर क्या होगा, ठीक है। पहले की आ गया, ठीक है, की है तो की किसके लिए होता है, लॉक के लिए होता है बेसिकली, तो की हो गया तो लॉक थ्री नंबर पे आ गया, ठीक है। लॉक किए क्या, तो डोर, ठीक है, तो डोर हो गया दूसरे नंबर पे। डोर किसके साथ जुड़ा रहता है, तो डोर आपका रूम के साथ जुड़ा रहता है, तो ये फोर हो गया, ठीक है। फिर रूम में गए, स्विच ऑन किए, यानी फाइव, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग की लिए दरवाज़ा खोले, मतलब लॉक था तो उसको लॉक खोलें, ठीक है, जो कि तीसरा, फिर उसको दरवाज़ा था, दरवाज़ा खोलें, दरवाज़ा में रूम के अंदर गए, फिर स्विच ऑन किए। तो इस तरीके से हम लोग का सीक्वेंस मिला। अब देखना है ऑप्शन में कौन सा ऑप्शन इससे मैच कर रहा है, ठीक है। तो देखना है वन थ्री टू फोर फाइव, यानी ये जो सी है ये मेरा मैच कर रहा है, तो इसका मतलब C the correct answer, okay. तो दोस्तों इसी तरह से हम मतलब सोचते हैं। और कोई कोई मान लीजिए आपका वर्ड मान लीजिए बहुत हार्ड होता है जिसका हमको मीनिंग नहीं पता रहता है, उसको ही बताएंगे कैसे उसका ट्रिक होता है, उसको बता मतलब कैसे सॉल्व किया जाता है। सो इसका तो आंसर आपने खुद निकाल लिया होगा, ठीक है। तो सी द करेक्ट आंसर हमारा, ठीक है, वन थ्री टू फोर फाइव यही था ना हमारा सी, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव ऑन करते हैं। जैसे कि ये वर्ड है कि वर्ड है, पैराग्राफ है, सेंटेंस है, लेटर है, फ्रेज है, ठीक है। तो फ्रेज का मतलब आपको पता होना चाहिए। फ्रेज बेसिकली एक ग्रुप ऑफ वर्ड्स जिसमें मीनिंगफुल वर्ड्स बनता है, जैसे कि इन द रूम, ठीक है, इस टाइप का ऐसा वर्ड होता है, तो उसी को कहते हैं फ्रेज, ठीक है। तो आपको अब सबका मीनिंग पता होना चाहिए तो ही तो आप सजा पाओगे। जब मीनिंग नहीं पता रहेगा तो कैसे सजाओ, सजाओगे आप। तो देखिए जैसे कि वर्ड दिया है, फ्रेज दिया है, सेंटेंस दिया है, लेटर दिया, फ्रेज दिया है। तो सबसे पहले हम लोग ऑप्शन पे देखते हैं। देखो सब में फोर फोर फोर, यानी लेटर पहले आता है, चलिए फोर लिख लिए। फिर उसके बाद क्या आ रहा है, वन वन वन, केवल सी को छोड़ के बाकी सब में वन है, वन लिख लिए, ठीक है। फाइव फाइव फाइव, केवल बी को छोड़ के फाइव सब में आ रहा है, चलिए फाइव हम लिख लिए, ठीक है। टू फाइव वन थ्री, इसको होल्ड करें। थ्री थ्री टू टू, अब देखिए अब ऐसा क्या आएगा। अब इसके बाद जो दो ऑप्शन होता है उसमें हम अपना लॉजिक नहीं लगा सकते हैं, तो हम सोचेंगे, ठीक है। अब सेंटेंस की तरफ जाते हैं, सेंटेंस की तरफ देखते हैं कि फोर पहले लेटर आया, लेटर से मेरा वर्ड बना, ठीक है, वर्ड से फाइव नंबर यानी वर्ड फ्रेज बना, मतलब ग्रुप ऑफ वर्ड को बोलते हैं फ्रेज, ठीक है। फ्रेज बनेगा, फ्रेज के उसके बाद सेंटेंस बनेगा, ठीक है, तो यानी थ्री सेंटेंस बनेगा, सेंटेंस बनने के बाद फिर पैराग्राफ बनेगा, ठीक है, यानी टू, ठीक है। ये अपना लॉजिक लगा यहाँ पे, ठीक है दोस्तों, यहाँ पे अपना लॉजिक लग गया। अब देखिए ये यहाँ जो लॉजिक लगा इसके हिसाब से हमारा कौन सा ऑप्शन सही होगा, ठीक है। तो फोर वन देखना है, फाइव थ्री टू, तो यहाँ देखो ऑप्शन डी जो है हमारा साथ मैच कर रहा है हमारे लॉजिक से, four one five three two, so इसका जो आंसर हो जाएगा डी हो जाएगा, ठीक है। देखो four one five three two यानी डी करेक्ट आंसर। तो इसी तरह दोस्तों हमें पता करना होता है, पहले ऑप्शन देखेंगे, ऑप्शन में जो ज़्यादा रिपीट करता है, ठीक है, उस चीज़ को पहले अपना सीक्वेंस लिख लीजिए, फिर उसके बाद अपना लॉजिक लगाएंगे, ठीक है। जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जानते हैं, तो जैसे कि ये हुआ कि इसको अरेंज करना है कि फैमिली है, कम्युनिटी है, मेंबर है, लोकेलिटी है और कंट्री है। सबसे पहले क्या आएगा, तो अब देखो भैया थ्री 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 सब में दिया हुआ है, यानी चलिए मेंबर पहले लिखते हैं, मेंबर आ गया, ठीक है। फिर उसके बाद वन वन वन, ओहो ठीक है, फैमिली।
ठीक है, फैमिली को हम पहले लिख दिए, ठीक है। मेंबर, मेंबर में फैमिली, फिर मेंबर में फैमिली के बाद कौन रिपीट कर रहा है, टू टू फोर फोर। ओहो, यहाँ तो कन्फ्यूजन हो गया, टू टू भी रिपीट कर रहा है, फोर फोर भी रिपीट कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ अपना लॉजिक बाद में लगाएंगे, पहले देखते हैं और क्या क्या रिपीट कर रहा है। फिर इस वाले ऑप्शन में देखेंगे, ये वाला में, इस वाले लाइन में देखेंगे कि फाइव फाइव दो बार रिपीट कर रहा है, फिर कंट्री आता है, फिर इसमें भी रिपीट कर रहा है। इसका मतलब जो ये तीन चीज़ है इसमें हम अपना लॉजिक लगाएंगे, ठीक है, एक दो तीन, ठीक है, इसमें हम अपना लॉजिक लगाएंगे कि क्या होगा, ठीक है। तो यहाँ पे थ्री हो गया, मतलब मेंबर पहले आ गया, वन यानी फैमिली भी आ गया, ठीक है। मैं ज़रा कलर चेंज कर लेता हूँ इसको, ग्रीन, ठीक है। थ्री हो गया, वन हो गया, फिर उसके बाद क्या आना चाहिए, मेंबर है, मेंबर होगा तो भाई फैमिली होती है, फैमिली होती है तो भाई एक कम्युनिटी होती है, ठीक है। तो सो टू यहाँ पे हो गया, ठीक है, कम्युनिटी होगी। फिर कम्युनिटी जब होती है तो एक लोकलिटी बनती है, ठीक है, मतलब लोकल चीज़ जो आपके आसपास के एक शहर बनता है, ठीक है। सो फोर हो गया। फिर जब लोकलिटी बनेगी तो बेसिकली कंट्री भी आएगी, यानी फाइव, यानी देख रहे हो three one two four five, कौन सा ऑप्शन हमारा इस ऑप्शन से मैच कर रहा है हमारे इस लॉजिक से, तो three one two four five यानी जो ऑप्शन ए जो है हमारा मैच कर रहा है। So A the correct answer, ठीक है, three one two four five देख लो ये जो है मैच कर रहा है, so A the correct answer. आप भी इसको सॉल्व कर सकते हो जिस तरह से हम सॉल्व कर सकते हैं, सबका अपना अपना तरीका होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव ऑन करते हैं दोस्तों। जैसे कि ये आपको बताना है कि इसको कैसे हम लोग मीनिंगफुल तरीके से सजाएं कि हम लोग का ये सीक्वेंस जो है मीनिंगफुल वर्ड बने। तो सबसे पहले देखो कौन सा ऑप्शन सही रहेगा। तो पहले ऑप्शन ए जाते हैं, पहले आता है टू, टू क्या कहता है पॉपुलेशन, ठीक है, टू कह रहा है पॉपुलेशन है, ठीक है। पहले ऑप्शन ए लिखते चलते हैं, ठीक है, पहला हम ये लेके चल रहे हैं, ठीक है। तो पहले पॉपुलेशन हुआ, फिर दूसरा कह रहा है तीसरा नंबर आएगा, मतलब डेथ, पॉपुलेशन के बाद डेथ हो गया, अच्छा। फिर उसके बाद फोर्थ, फोर्थ में क्या है डिजीज। तो हमारा ये क्या कह रहा है कि भाई हमारा जो दिमाग कहता है कि यार पॉपुलेशन के बाद डेथ हो गया अचानक, फिर उसके बाद डिजीज भी आ गया, तो ये हमारा सीक्वेंस सही नहीं है। सो ऑप्शन ए को काट दिए, मतलब ऑप्शन ए गलत है। बी की तरफ मूव करते हैं, थ्री आ गया, मतलब सबसे पहले डेथ हो गया, फिर उसके बाद क्या हुआ फोर्थ नंबर, मतलब अनएम्प्लॉयमेंट हो गया, मतलब ये भी ऑप्शन सही नहीं है, ठीक है, इसको भी काट दिए। अब देखिए तीसरा नंबर पे जाते हैं, ठीक है, तीसरा कहता है सबसे पहले टू हो गया, पॉपुलेशन हो गया, ठीक है, टू हो गया। फिर उसके बाद फोर्थ हुआ, फोर्थ में क्या है डिजीज है, ठीक है, फोर्थ हमारा डिजीज है, यानी पॉपुलेशन हुआ तो डिजीज हो गया, ठीक है, बीमारी आई, ठीक है, फोर्थ। फिर उसके बाद वन, बीमारी आई यानी गरीबी आई, ठीक है, बीमारी आई, फिर गरीबी आई, ठीक है। फिर उसके बाद फाइव, एक मिनट एक मिनट, शायद मैंने गलत कर दिया यहाँ पे, ठीक से सीक्वेंस मैंने पढ़ा नहीं, यहाँ पे टू लिखा हुआ है, ठीक है, यानी पॉपुलेशन हुआ। फिर फोर्थ फोर्थ पे क्या था, अनएम्प्लॉयमेंट, सॉरी मैंने यहाँ पे इसको डिजीज़ की शायद डेथ मैंने जान लिया था। सो यहाँ पे अनएम्प्लॉयमेंट हो गया यहाँ फोर्थ नंबर पे, ठीक है, क्योंकि पहले तो जनसंख्या बढ़ेगी तो फिर बेरोज़गार बढ़ेगा, ठीक है, बेरोज़गार बढ़ेगी तो वन नंबर, बेरोज़गार बढ़ेगा तो गरीबी बढ़ेगी, ठीक है भैया, यहाँ से सीक्वेंस सही चल रहा है। अब गरीबी बढ़ेगी तो बीमारी आएगी, ठीक है, हाँ सही है, गरीबी बढ़ेगी तो बीमारी आएगी। फिर तीसरा नंबर कहता है अब बीमारी आएगी तो भाई मृत्यु भी आएगी, मतलब डेथ हो जाएगी। तो हाँ, तो इसका मतलब है कि ये जो है हमारा मीनिंगफुल बन रहा है। लेकिन फिर भी हम एक बार डी को भी चेक कर लेते हैं, ठीक है। पहले कह रहा है गरीबी आएगी, फिर गरीबी आने के बाद जनसंख्या बढ़ेगी, पॉपुलेशन बढ़ेगी, फिर पॉपुलेशन बढ़ेगी तो मृत्यु होगी, डेथ हो जाएगी, फिर उसके बाद अनएम्प्लॉयमेंट आएगी। ये तो कुछ सीक्वेंस सही नहीं लग रहा है। इसका मतलब सी जो है मीनिंगफुल वर्ड बन रहा है, मतलब हाँ ये सही है कि जनसंख्या बढ़ रही है, ठीक है, फिर उसके बाद जनसंख्या बढ़ेगी, ज़्यादा से ज़्यादा लोग होंगे तो भाई अनएम्प्लॉयमेंट जो होगा, हमारा बेरोज़गारी जो होगी वो भी बढ़ेगी। अब बेरोज़गारी रहेगी तो भाई किसी के पास रोज़गार नहीं रहेगा तो वो बेचारे गरीब होंगे, गरीब होंगे तो भूखमरी से बीमारी पड़ेगी, यानी डिजीज आएगी। अब भूखमरी से बीमारी आएगी तो भाई सिंपल सी बात है, लोग मरेंगे ही, तो डेथ हो गई। तो ये मीनिंगफुल वर्ड है। So C the correct answer. So C जो हमारा सीक्वेंस जो है ये सही है, ठीक है, two four one five three, तो सी द करेक्ट आंसर. तो इसी तरह दोस्तों हमें सॉल्व करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। देखिए आप भी सॉल्व कर सकते हो वीडियो को पॉज करके, जैसे कि आपको बताना है कि इसको कैसे हम लोग मीनिंगफुल वर्ड बनाएं, ठीक है। कास्ट है, फैमिली है, ठीक है, न्यूली मैरिज कपल है, क्लीन है और स्पीसीज है, ठीक है। सबसे पहले ऑप्शन की तरफ देखते हैं कि थ्री थ्री बहुत रिपीट कर रहा है। चलिए थ्री को हम लोग पहले लिखते हैं, थ्री को लिख दिए। फिर उसके बाद क्या रिपीट कर रहा है, टू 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 रिपीट कर रहा है, टू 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 रिपीट करे यानी टू, ठीक है। फिर वन वन रिपीट कर रहा है बहुत ज़्यादा, फिर उसके बाद फोर फोर रिपीट कर रहा है बहुत ज़्यादा, ठीक है। फिर इसमें आपका दो बार फाइव रिपीट कर रहा है यानी फाइव। अब देखते हैं ज़्यादा ये मीनिंगफुल वर्ड बनता है कि नहीं, ठीक है। तो थ्री क्या कहता है, न्यूली मैरिज कपल आए, दूसरा नंबर में कपल आए तो फैमिली बना, फैमिली बना तो कास्ट बने, कास्ट बना फिर क्लेन हुआ, फिर उसके बाद क्लेन हुआ, मिलन हुआ, फिर उसके बाद स्पीसीज हुई, मतलब बच्चे हुए। तो ये सीक्वेंस भी हमारा सही है, ठीक है, मीनिंगफुल बन रहा है। सो ये कौन सा ऑप्शन में ये हमारा सीक्वेंस मैच कर रहा है, three two one four five. तो ये शायद हमारा ऑप्शन जो थ्री है देख रहे हैं हम लोग, ये सही है सीक्वेंस, यानी सी जो है करेक्ट आंसर है, ठीक है। ऑप्शन जो हमारा सी है ये हमारा सीक्वेंस सही मैच कर रहा है। सो इस सी द करेक्ट आंसर. तो इस तरह से हम लोग दोस्तों सॉल्व करते हैं, ठीक है। आपको आई होप या इस टॉपिक में कोई डाउट नहीं हो रहा होगा, है? आपको मज़ा आ रहा होगा सॉल्व करने में। तो ये बहुत आसान आसान क्वेश्चन है दोस्तों, ये सब पूछे जा चुके हैं आपके एग्जाम में बात करें तो, ठीक है। उस चीज़ को मैं आपको लेके आया हूँ, जैसे कि आप ये वर्ड को देख रहे हो, ठीक है। अब इसको सजाना है हमें, ठीक है, मीनिंगफुल वर्ड में। तो यहाँ पे देख रहे हो कि सबसे पहले क्या लिखे, पहले फाइव आ रहा है, फाइव यानी वेल, फिर थ्री मतलब ऑप्शन ए से शुरुआत करते हैं। देखो यहाँ पे कोई चीज़ रिपीट उपीट नहीं कर रहा है, सो हम लोग एक एक करके लेते हैं, ठीक है। तो जैसे कि ये फाइव नंबर आया, ए को देखते हैं, चेक करते हैं, पहले वेल आया, तीसरा नंबर पे फिर मॉस्किटोज आ गया अचानक से, फिर वन पे एलिफेंट आ गया। ये कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि ये अचानक छोटा बड़ा भी नहीं पता चला है, क्योंकि हमें तीन ऑर्डर पर चलना है, ठीक है। पहला साइज, फिर एज, फिर नीड, याद है ना, इसी पे चलना है, यानी सन, सन याद रखिएगा, सन एस ए एन, यानी साइज एज नीड, मतलब उसके साइज के अनुसार देखेंगे, ठीक है, फिर उसके एज के अनुसार देखेंगे, फिर उसके ज़रूरत नीड के अनुसार देखेंगे। तो यहाँ पे है कि हमें साइज़ के अनुसार देखना है, क्योंकि ये एलिफेंट भी है, मॉस्किटोज भी है, हाँ, तो और वेल भी है, तो उसके साइज़ के अनुसार हम लोग देखते हैं, ठीक है। तो साइज़ के अनुसार अगर हम लोग सबसे बड़ा लेते हैं तो सबसे बड़ा में वेल आ गया, एलिफेंट आ गया, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। ये तो ऑप्शन ऐसे ही गलत हो गया। सेकंड नंबर चेक करते हैं, बी, बी कहता है कि तीसरा मॉस्किटोज है, ठीक है, सबसे छोटा, फिर उसके उससे बड़ा कैट हो गया, ठीक है, फिर उससे बड़ा आपका फोर्थ पे टाइगर हो गया, ओके, फिर उसके बाद एलिफेंट हो गया, उससे बड़ा, फिर उसके बाद फाइव। हाँ, ये जो हमारा सीक्वेंस है ये मीनिंगफुल वर्ड बन रहा है, लेकिन फिर भी हम बाकी के ऑप्शन भी चेक करेंगे, जैसे कि वन, तो वन में क्या है, एलिफेंट, तीसरे पे आ रहा है आपका मॉस्किटोज, नहीं ये ऑप्शन हमारा सही नहीं लग रहा है, इसको गलत करो, ठीक है। डी नंबर देखो, दूसरा नंबर मतलब कैट आता है, ठीक है, कैट के बाद डायरेक्ट आ गया आपका वेल, अरे फिर उसके बाद आता है एलिफेंट, फिर उसके बाद आता है टाइगर, ये भी ठीक नहीं सीक्वेंस बैठ रहा है। जो ऑप्शन बी जो है ये हमारा सही है, ठीक है, option B the correct answer. ये हमारा जो सीक्वेंस बन रहा है ये सही बन रहा है। तो इस तरह से भी हम लोग ऑप्शन से चेक कर सकते हैं और एक मीनिंगफुल वर्ड बना सकते हैं, ठीक है। सो आप अपना देख रहे हो कि हमारा जो बी है सही आंसर है। नेक्स्ट है हमारा कि इसको कैसे इसको बताते हैं, ये वाला क्वेश्चन को देखा जाए कि इसको कैसे सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले ज़्यादा रिपीट किया कर रहा है ये टू टू टू, ठीक है, यानी सीड आ रहा है, हाँ, सीड मतलब बीज कहते हैं। फिर फाइव फाइव आ रहा है, फाइव मतलब प्लांट आता है, चलो भाई प्लांट लिख दिए फाइव नंबर। फिर उसके बाद वन वन रिपीट कर रहा है, यानी प्लांट हुआ है फिर ट्री बना, ठीक है, चलो ट्री बन गया। फिर उसके बाद क्या रिपीट कर रहा है, तो यहाँ पे थ्री और थ्री दो बार रिपीट कर रहा है, मतलब इस वाले लाइन में देखोगे तो थ्री थ्री रिपीट कर रहा है दो बार, यानी प्लांट बना, प्लांट बनने के बाद फ्लावर आया, ओके, नहीं प्लांट बनने के बाद ट्री हुआ, ट्री बनने के बाद फ्लावर आया, ठीक है। फिर उसके बाद फोर्थ ऑप्शन यानी फ्लावर आया, फिर उसके बाद फ्रूट्स बना। हाँ, ये एक मीनिंगफुल वर्ड बन रहा है, ठीक है। मतलब सबसे पहले हम लोग बीज डालें, बीज डालें, फिर उसके बाद बीज डालने के बाद हमारा क्या हुआ कि बीज डालने के बाद हमारा प्लांट बना, प्लांट बनने के बाद धीरे धीरे जब प्लांट बड़ा होते गया तो ट्री का शेप ले लिया, ट्री का शेप ले लिया, फिर ट्री का शेप लेने के बाद उसमें पत, मतलब पत्ते फूल आने लगे। अब फूल आने लगे, जैसे आम का कैसे होता है, आम का पेड़, उसमें फूल आते हैं, फिर फूल आने के बाद फ्रूट्स आते हैं, ठीक है। सो ऑप्शन कौन सा ऑप्शन जो है जो हमारे इस लॉजिक से मैच कर रहा है, two five one three four, two five one three four, तो हाँ, तो ये ऑप्शन सी जो है ये हमारा मैच कर रहा है। So option C the correct answer. देखो इसी तरह सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो ये सी जो है हमारा सही आंसर हो जाएगा, two five one three four, okay.
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ मूव करते हैं। जैसे कि ये है इंडेक्स है, कंटेंट है, टाइटल है, चैप्टर, इंट्रोडक्शन है, ठीक है। यहाँ पे इंट्रोडक्शन होगा, ठीक है, थोड़ा सा साइड हो गया है। तो यह देख रहे हो कैसे इसको लिखना है, कैसे सजाना है। सबसे पहले क्या आता है, देखो थ्री थ्री दो बार रिपीट कर रहा है, इसका मतलब टाइटल पहले कह रहा है कि आएगा, ठीक है, कह नहीं रहा है, पहले ऐसे चेक करते हैं हम लोग, ठीक है। पहले हम लोग थ्री लिख दिए, फिर उसके बाद क्या आ रहा है, टू टू पहले आ रहा है, ठीक है, यानी कंटेंट कह रहा है, पहले कंटेंट आ रहा है, ओके। फिर फाइव फाइव यानी इंट्रोडक्शन, कंटेंट के बाद हमारा इंट्रोडक्शन आ रहा है, फिर उसके बाद इस वाले में लॉजिक नहीं काम कर रहा है, फिर उसके बाद ऑप्शन यहाँ पे छोड़ के एक मूव करेंगे वन वन, फिर इंडेक्स आता है। तो यहाँ पे हमारा क्या होगा, ठीक है, तो देखिए अब बेसिकली यहाँ पे फोर हो जाएगा, इसका मतलब चैप्टर, यानी सबसे पहले हमारा टाइटल है, टाइटल में हमारा कंटेंट आता है, कंटेंट में हमारा चैप्टर का इंट्रोडक्शन लिखा रहता है, उसमें हमारा इंडेक्स भी लिखा रहता है, ठीक है, सॉरी इंडेक्स कह रहे हैं, उसमें हमारा चैप्टर का नाम रखा रहता है, चैप्टर के नामों में हमारा इंडेक्स रहता है, इंडेक्स में ही तो चैप्टर के नाम रहते हैं। So three two five four one, three two five four one, ये सी देख रहे हो आप, जो ऑप्शन सी वाला जो ऑप्शन देख रहे हो ये हमारा सही है, ठीक है। So C the correct answer, याद रखिएगा। नेक्स्ट है हमारा, जैसे इसको अरेंज करना है, ठीक है, इसको अरेंज करना है हमें एक मीनिंगफुल वर्ड में, ठीक है। सबसे पहले हम लोग income, status, education, wellbeing, job, ठीक है। अब सबसे पहले इसको हम लोग देखते हैं, हम लोग इसको ऑप्शन क्या चेक करना है, ऐसे लॉजिक देखो, इस तो बहुत सिंपल होगा। सबसे पहले एजुकेशन देखते हैं, ठीक है, एजुकेशन होगा, एजुकेशन अच्छा होगा तो भाई जॉब लगेगी मेरी, जॉब लगेगी तो फाइव नंबर हो जाएगा, जॉब लगेगी तो मेरे पास इनकम आएगा, ठीक है, पैसे आएंगे, पैसे आएंगे तो मेरा स्टेटस जो होगा थोड़ा सा धीरे धीरे सुधरेगा, ठीक है, एक स्टेटस बनेगा। फिर उसके बाद वेल बीइंग हो जाएंगे, मतलब अच्छा खासा मेरा लाइफ स्टाइल हो जाएगा, मतलब three five one two four. देखो कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है, three five one two four, option D जो है ये हमारा मैच कर रहा है। So option D the correct answer, okay. चलो नेक्स्ट तरफ बात करते हैं, आप अपना देख लेना, ठीक है। नेक्स्ट तरफ बात करते हैं, जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पोस्ट बॉक्स है, लेटर है, इन्वेलप है, डिलीवरी है और क्लीन, क्लीन रेंज है, ठीक है। तो इसमें कौन कौन सा क्या क्या आता है, तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि क्या आएगा भाई। तो देखो, तो थ्री थ्री बहुत रिपीट कर रहा है, ये थ्री थ्री बहुत रिपीट कर रहा है, यानी इन्वेलप है, ठीक है, इन्वेलप मतलब लिफाफा, ठीक है, लिफाफा है। फिर टू टू आ रहा है, यानी लिफाफा को हम लोग लेटर, लेटर में डालें, लेटर बना, ठीक है, उसको हम लोग पोस्ट बॉक्स में डालें, ठीक है, पोस्ट बॉक्स में डालें। पोस्ट बॉक्स में डालने के बाद उसके बाद हम लोग, अ, उसका चालान बना, ठीक है, मतलब उसको भुगतान किए, क्लियरेंस, ठीक है, चलान मतलब उसको किए तो फाइव आ गया। फिर भुगतान करने के बाद हम उसको अब डिलीवरी करेंगे, तो फोर्थ नंबर डिलीवरी। अब देखो कौन सा ऑप्शन हमारा इससे मैच कर रहा है, three two one five four, three two one five four. So option C जो है देख रहे हो, ये हमारा सही ऑप्शन है, ठीक है, याद रखिए option C the correct answer.
आप भी अपना चेक करते रहना। सो ये था हमारा दो, दोस्तों आज का टोटल दस क्वेश्चन एमसीक्यू। आशा करते हैं इस टॉपिक से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा और अच्छे खासा आपका पकड़ हो गया होगा। आप प्रैक्टिस करते रहना। मैं आपको, मैं वैसे बात करूँ तो मैं रीजनिंग का एक बुक भेज चुका हूँ PDF अपने Telegram Group में, आप चाहते हो तो उसे ज्वाइन करके आप डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखी है, या फिर आप हमारा WhatsApp group भी ज्वाइन कर सकते हो, वो भी मैंने डिस्क्रिप्शन में मैंने मेंशन कर रखी है, उसका लिंक भी दे रखा है। ओके, आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, प्रैक्टिस करते रहिए, खुश रहिए, पढ़ते रहिए। धन्यवाद, thank you, have a good day.